नमस्कार दोस्तों, मैं RAHUL MISHRA और मैं आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल DCA में। उम्मीद करता हूं मैं लाइव हूं, मेरी आवाज जो है वो आप सभी तक पहुंच पा रही है। तारीख है 9 SEPTEMBER और आज के इंपॉर्टेंट CURRENT AFFAIRS के साथ कल के कल के भी CURRENT AFFAIRS आप सभी के सामने हाजिर हैं। तो आइए देखते हैं आज के CURRENT AFFAIRS. लेकिन उससे पहले एक गुजारिश की रीजनिंग बाय RAHUL MISHRA के नाम से टेलीग्राम ग्रुप है, इसे आप जरूर ज्वाइन रखें ताकि आप मेरी सभी क्लासेस की इंफॉर्मेशन यहाँ पर प्राप्त कर सकें। इसके अलावा DCA नाम का एक ऐप है, ये ऐप के बारे में आपको जरूर पता होना चाहिए, ये आपका अपना ऐप है। इस ऐप पर आपको सारी pdf उपलब्ध हो जाएंगी, जितनी भी CURRENT AFFAIRS की pdf है वो आपको यहाँ पर स्टडी मटेरियल नाम का एक फोल्डर है, वहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट उपलब्ध है। इसके अलावा इसी ऐप पर जितने भी पेड कोर्सेज हैं रीजनिंग के वो चल रहे हैं। अभी वर्तमान समय में दो पेड कोर्स हैं रीजनिंग के। एक आपका कंसेप्ट बैच है ए टू जेड संपूर्ण रीजनिंग बैच 4.0 जो आप ज्वाइन कर सकते हैं, और ये बैच अभी भी तीन सौ रुपये का ही है। और इस बैच को ज्वाइन करने में आपको सबसे ज़्यादा फायदा ये होगा कि अगर आपने बेसिकली रीजनिंग पढ़ रखी है तो वो एडवांस हो जाएगी, अगर नहीं पढ़ रखी है तो वो बेसिक टू एडवांस हो जाएगी। 7000 प्रश्नों की pdf जो है वो इसी के अंदर उपलब्ध है। इसके अलावा अलग से आप pdf लेना चाहते हैं वो भी आप ले सकते हैं। pdf आपको कंटेंट में मिल जाएगी, क्लासेस आपको लाइव क्लासेस में मिल जाएगी। बैच की वैलिडिटी 6 महीने रहेगी और आपको निश्चित तौर पर रोज जो क्लासेस होंगी वो शाम को 6 बजे पर मिलेंगी। और आपको निश्चित तौर पर ये बैच ज्वाइन करना चाहिए ताकि आप जो भी कमी रह गई है थोड़ी बहुत वो आप दूर सके, दूर कर सके। Good morning, good morning, good morning everyone. ठीक है, और आप बारी है आज की हमारी हेडलाइन। टाइम से पहले स्टार्ट में बोर हो रहा था, आज जल्दी जग गया, मतलब कल CURRENT AFFAIRS नहीं आता तो जल्दी जग गया मैं, तो मैं बोर हो रहा था, मैं चलो शुरू कर देते हैं, क्या करेंगे, ऑनलाइन ही तो पढ़ाना है, है ना, इसलिए चलिए। तो आज की हमारी हेडलाइंस में सबसे पहले है 8 SEPTEMBER को मनाया गया अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस। बराक ओबामा ने नेटफ्लिक्स डॉक्यूमेंट्री में अपनी आवाज देने के लिए जीता एमी पुरस्कार। भारत बांग्लादेश ने पिछले 25 वर्षों में किया पहला जल साझाकरण समझौता। केरल की पुन्नमदा झील में आयोजित हुई 68वीं नेहरू ट्रॉफी बोट रेस। तमिलनाडु के मुख्यमंत्री ने छात्राओं के लिए शुरू की पुदु, पुदुमाई पेन योजना। यूके कैबिनेट गृह सचिव के रूप में शामिल हुई सुएला ब्रेवरमैन। रोजगार गारंटी योजना शुरू करेगी राजस्थान सरकार। लोकनायक फाउंडेशन साहित्य पुरस्कार तनिकेला भरनी को प्रदान किया गया। पोषण अभियान योजना लागू करने में महाराष्ट्र, आंध्र, गुजरात सबसे शीर्ष राज्य की शीर्ष राज्यों पर नीति आयोग की रिपोर्ट के अनुसार। डिजिटल इंडिया मिशन ई अभियोजन पोर्टल के उपयोग में उत्तर प्रदेश अव्वल रहा। तेलंगाना में वारंगल, केरल, केरल में त्रिशूर और Nilambur UNESCO global network of city learning cities में शामिल हुए।
मास्टर कार्ड ने ली बीसीसीआई के टाइटल स्पॉन्सर के रूप में पेटीएम की जगह, माफी चाहूंगा। 8 सितंबर को नितिन गडकरी ने किया मंथन सम्मेलन का उद्घाटन। और 8 सितंबर को टोक्यो में आयोजित किया गया भारत जापान 2+2 मंत्री स्तरीय संवाद। अब बारी है आज के मोटिवेशनल कोट की। The doors will be open to those who are bold enough to knock. कहानी ये कहती है, लाइन ये कहती है, ये लाइन जो है वो टॉनी गैस्किन्स की है। कहते हैं कि the doors will be open to those who are bold enough to knock, यानी दरवाजे केवल उन्हीं के लिए खुलते हैं या दरवाजे उन, वही लोग खोल सकते हैं जो उन्हें खटखटाने की हिम्मत रखते हैं, जो उन्हें खटखटाते ही नहीं है, जो परिणाम पहले ही सोच लेते हैं कि अगर पता लगा खटखटाया, अंदर से कोई जीव बाहर निकल के आ गया, कोई काट लिया, कुछ हो गया, तो फिर भैया इससे बढ़िया इसको खटखटाओ ही नहीं। तो अगर आप चाहते हैं जीवन में कुछ ऐसा जो आपके पास नहीं है, अगर आप चाहते हैं जीवन में कुछ ऐसा जिसके आप सपने देखते हैं, अगर आप चाहते हैं किसी किसी के जैसा बनना, तो आपको वो करना पड़ेगा जो आप नहीं कर रहे। यानी कि आपको अभी अगर आप वो चीजें नहीं पा पा रहे हैं जो आप चाहते हैं, अगर आप उस मुकाम पर नहीं पहुंच पा रहे हैं जो आप चाहते हैं, तो आपको वो करना पड़ेगा जो आप नहीं कर रहे। आप क्या नहीं कर रहे? आप सुबह जल्दी नहीं उठ रहे, आप टाइम पर पढ़ नहीं रहे, आप अनुशासन में नहीं है, आप जब मन है तो पढ़ रहे हैं, जब मन है तो नहीं पढ़ रहे, आप किसी भी तरीके की चीजों में प्लानिंग नहीं कर रहे हैं, तो बहुत सारी ऐसी चीजें शायद आप नहीं कर रहे। तो आज सोचिएगा कि आप क्या नहीं कर रहे हैं जिस वजह से आपको सफलता नहीं मिल रही, या आप क्या कर सकते हैं जिससे आप और बेटर हो सकते हैं और आगे जा सकते हैं। तो फिलहाल सोचिए, क्योंकि दरवाजे उन्हीं के लिए खुलते हैं जो खटखटाना जानते हैं। अगर आप खटखटाएंगे नहीं तो दरवाजे खुलेंगे नहीं, यानी मेहनत नहीं करेंगे तो आप उस जगह नहीं पहुंचेंगे जो आप चाहते हैं। चलिए शुरू करते हैं आज के करंट अफेयर्स से पहले प्रीवियस डे रिवीजन, यानी कि कल हमने क्या क्या पढ़ा था। केंद्र सरकार ने राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र के ऐतिहासिक राजपथ और सेंट्रल विस्टा लान का नाम बदलकर क्या करने का फैसला किया है? तो राजपथ का नाम बदलकर कर्तव्य पथ किया जाएगा। राष्ट्रीय शिक्षक दिवस के अवसर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस योजना की घोषणा की? पीएम श्री योजना की घोषणा की है। 14,500 स्कूल चयनित किए जाएंगे जिनको स्टैंडर्ड मॉडल में लेकर के आएंगे, नई शिक्षा नीति के अनुरूप बनाया जाएगा। 5 सितंबर 2022 को भारतीय नौवहन निगम के अध्यक्ष और प्रदेश निदेशक कौन बने हैं? तो ये बने हैं Binesh Kumar Tyagi, shipping corporation of India limited के अध्यक्ष। सितंबर 2022 में हर घर में आरओ का पांच, पानी पहुंचाने वाला उत्तर प्रदेश का पहला गांव कौन सा बन गया? यानी उत्तर प्रदेश का ऐसा कौन सा गांव है जहां आप जाएं और आपको आरओ का पानी मिले। Thank you so much for being here, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है यहां पर आने के लिए। तो ये है भरतौल, ये भरतौल रामपुर जिला है एक जगह उत्तर प्रदेश में, और वहीं पर आपका गांव है एक भरतौल, वो पूरी तरीके से आरओ का पानी वाला बन गया है गांव, पहला गांव। राज्य में 3 नए जिले जोड़े गए हैं और सितंबर 2022 में छत्तीसगढ़ में अब कुल कितने जिले हो गए हैं? तो कुल 31 जिले जो हैं वो अब छत्तीसगढ़ में हो गए।
SEPTEMBER 2022 में कनाडा ने भारत का अगला उच्चायुक्त नियुक्त किया गया है संजय कुमार वर्मा को। कनाडा में भारत के उच्चायुक्त हैं संजय कुमार वर्मा। सुब्रतो कप अंतरराष्ट्रीय फुटबॉल टूर्नामेंट इकसठवां संस्करण 6 SEPTEMBER को कहां आयोजित किया जा रहा है? यह आपका नई दिल्ली में आयोजित किया जा रहा है। SEPTEMBER 2022 में निम्न में से किस क्रिकेटर ने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास की घोषणा कर दी है? तो यह है सुरेश रैना। किस राज्य सरकार ने अभिनेता किच्चा सुदीप को SEPTEMBER 2022 में अपनी पुण्य कोटि दत्तू योजना के लिए ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? कर्नाटका। पुण्य कोटि दत्तू योजना जो है ये गाय को किराए पर देने से संबंधित है, गाय से संबंधित है। SEPTEMBER 2022 में किस भारतीय ग्रैंड मास्टर ने 22वां दुबई ओपन शतरंज टूर्नामेंट जीत लिया है? That is Arvind Chithambaram. SEPTEMBER 2022 में किस राज्य में देश के पहले जैव गांवों को मान्यता दी गई है? त्रिपुरा में पहले जैव गांव बनाए जा रहे हैं, यानी यहाँ के लोग जो खेती करेंगे उसमें किसी भी तरीके की रासायनिक खाद या उर्वरक का प्रयोग नहीं कर रहे हैं। और अब बारी है आज के CURRENT AFFAIRS के। आज के CURRENT AFFAIRS में कल के CURRENT AFFAIRS शामिल है, तो आज आप दो दिन के CURRENT AFFAIRS करेंगे, ठीक है। तो अब रोज बताना भी अच्छा लगता है कि कुछ समस्याएं हैं, जैसे आंख आप देख सकते हैं एकदम क्लियरली विजिबल है, there is some problem in my eyes, तो इस वजह से सुबह सुबह CURRENT AFFAIRS लेने में और प्रॉब्लम बढ़ जाती है। लेकिन फिर भी कई लोगों को दुख हो जाता है कि सर CURRENT AFFAIRS नहीं आया। मैं मानता हूं कि दुख आपको कहीं कहीं ना कहीं आप लोगों को मुझसे उम्मीदें हैं, कहीं ना कहीं आप लोगों को मुझसे आ, आशा रहती है कि सर का CURRENT AFFAIRS आएगा, तो ये मेरे लिए अच्छी बात है। लेकिन कहीं मेरी मजबूरी रहती है, इस वजह से नहीं आता। मतलब ऐसा कभी नहीं होता कि मैं मक्कारी में आपके लिए CURRENT AFFAIRS ना लाऊं। अगर मैं नहीं ला पा रहा होता तो ही आपका CURRENT AFFAIRS नहीं आता। अपना विश्वास मत हटाइए मुझसे, आप विश्वास रखिए। अब ये बार बार बोलने ही वाली बात नहीं है, ये मतलब चाहता हूं कि मैं आप रखें, कम से कम विश्वास रखें कि मैं कोशिश करता हूं। अगर कहीं परेशानी है तो मैं उसको भी नहीं अवॉइड कर सकता, खासकर हेल्थ से रिलेटेड, क्योंकि वो काफी दिन का हो गया। तो चले, I think आप समझेंगे, है ना। हर घर वाटर, हर घर, हर घर टैप वाटर नहीं, हर नल पर टैप वाटर आपको उड़ीसा में मिलेगा, उड़ीसा के पूरी डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है। हाँ, शिकायत अपनों से होती है, बिल्कुल सही बात है। और मैं जिस दौर से गुजर रहा हूँ, उम्र के जिस दौर से गुजर रहा हूँ, शायद इसमें इस तरह की चीज़ें लाजमी है। कभी मैंने पहले शुरू में एक्सरसाइज नहीं की, अब ये सब चीज़ें निकल निकल के सामने आ रही हैं। तो आपको मैं सलाह दूंगा कि आप उम्र के जिस दौर में उसमें एक्सरसाइज वगैरह ज़रूर करिए, क्योंकि खाना तो मैं हमेशा से अच्छा खाता रहा हूँ, मैंने कभी भी बाहर की चीज़ें ज़्यादा नहीं खाई हैं, ज़्यादा मतलब मैं चाउमीन बर्गर ये सब नहीं पसंद करता हूँ, घर का खाना ही खाता हूँ। लेकिन फिर भी कुछ चीज़ें आ रही हैं और वो इस वजह से आ रही हैं क्योंकि मैंने काफ़ी बैठे बैठे काम किया है, एक्सरसाइज वगैरह ज़्यादा घूमना फिरना नहीं, चुपचाप कंप्यूटर पर बैठे काम करना, इस वजह से ये सब दिक्कतें आ रही हैं। तो आप सभी से गुजारिश है कि ऐसा मत करें। आप चाहते हैं कि आपका शरीर 35 के बाद या 30 के बाद भी फिट रहे, 35-40 के आसपास भी फिट रहे, तो एक्सरसाइज या व्यायाम थोड़ा बहुत जरूर करें।
घर में पूरे टाइम बैठे ना रहे, ठीक है। चलिए फिलहाल किस दिन को अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस के तौर पर मनाया जाता है? हर साल 8 SEPTEMBER को जो है अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस के तौर पर मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता यानी कि इंटरनेशनल लिटरेसी डे की इस साल की थीम है transforming literacy learning spaces. Transforming literacy learning spaces इस बार की थीम है अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस। अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस प्रतिवर्ष 8 SEPTEMBER को मनाया जाता है। अब जाहिर सी बात है ये किसको लेकर के मनाया जाता है। देश में अगर देखा जाए तो 100% साक्षर जिला कौन सा है? 100% लिटरेसी वाला जिला कौन सा है? तो देश में 100% लिटरेसी वाला जो जिला है, पहला जिला जो है वो है देहरादून। अच्छा, अभी हाल ही में एक जिला जो है 100% फंक्शनल लिटरेसी वाला जिला बना, क्रियात्मक साक्षरता। क्रियात्मक साक्षरता का मतलब ये होता है कि अगर व्यक्ति साक्षरता को अपने जीवन में उतार पाए, यानी वो बैंक जा पाए, वो चीजों को अच्छे तरीके से लिख पाए, पढ़ पाए, यानी अपनी साक्षरता का वो अपने जीवन में प्रयोग कर पाए, तो उसे कहते हैं क्रियात्मक साक्षरता। साक्षरता का मतलब अगर बच्चे, अगर व्यक्ति को अक्षर ज्ञान है, यानी वो हिंदी को पढ़ लेता है, तो उसे साक्षर मान लिया जाता है। लेकिन क्रियात्मक साक्षरता, तो यहाँ पर एक अभी डिफरेंस है कि कुछ दिन पहले एक बना था 100% फंक्शनल लिटरेट डिस्ट्रिक्ट, 100% फंक्शनल लिटरेसी वाला डिस्ट्रिक्ट। ये कौन सा डिस्ट्रिक्ट है? ये अभी मैंने कुछ दिन पहले आपको बताया था, इसको ढूंढिए और इसके बारे में जानिए। 100% फंक्शनल लिटरेसी वाला डिस्ट्रिक्ट यानी कि 100% क्रियात्मक साक्षरता वाला जिला कौन सा है? 100% साक्षरता वाला जिला तो देहरादून। व्यक्ति के बारे में, व्यक्ति के जीवन में साक्षरता के महत्व को बनाने के लिए इस दिन को मनाया जाता है। इससे जुड़े हुए जो आंकड़े आपसे पूछे जा सकते हैं वो ये पूछे जा सकते हैं कि 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की कुल साक्षरता कितनी थी? तो 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की कुल साक्षरता चौहत्तर दशमलव जीरो चार प्रतिशत थी, चौहत्तर दशमलव जीरो चार प्रतिशत थी। अभी हाल फिलहाल 2022 में ये साक्षरता दर जो है ये बढ़कर आपका सतहत्तर दशमलव सात प्रतिशत हो गई है, यानी 77.7% टोटल साक्षरता 2022 में हो गई है। ये जो आंकड़े मैं आपको दिखा रहा हूं ये 2011 की जनगणना के हैं। इसमें पुरुषों का जो साक्षरता दर था वो बयासी दशमलव चौदह प्रतिशत था, जबकि महिलाओं का जो साक्षरता दर था वो पैंसठ दशमलव छियालीस प्रतिशत था। जबकि सबसे ज्यादा साक्षरता वाला राज्य आपका केरला था, जहां साक्षरता का कुल प्रतिशत चौरानवे प्रतिशत था। दूसरे नंबर पर लक्षद्वीप है इक्यानवे दशमलव पिचासी प्रतिशत के साथ 2011 की जनगणना के अनुसार। मिजोरम इक्यानवे दशमलव तैंतीस प्रतिशत। जबकि सबसे अंत में देखा जाए तो सबसे खराब स्थिति बिहार की थी, जहां मात्र साक्षरता प्रतिशत इकसठ दशमलव अस्सी प्रतिशत था, इकसठ दशमलव आठ प्रतिशत था। यह प्रश्न डायरेक्टली पूछा जाता है।
डायरेक्टली कैसे पूछा जाएगा? सीधे पूछा जाएगा कि 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की कुल साक्षरता दर कितनी थी या 2022 में भारत की कुल साक्षरता दर कितनी हो गई है, क्योंकि ये ऑथेंटिकेट आंकड़े नहीं होते हैं जब तक कुल जनगणना ना हो जाए, क्योंकि अभी उसके बाद जनगणना नहीं हो पाई है 2021 वाली, तो फिर ये ये आंकड़ा मुश्किल है जो आपसे पूछा जाए, लेकिन ये वाले जो आंकड़े हैं ये आपसे निश्चित तौर पर पूछे जाएंगे। Good morning, good morning, good morning. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। गुड मॉर्निंग एवरीवन। अगली जानकारी, दिसंबर 2022 में नेटफ्लिक्स में documentary our great national parks, है ना, होता है ना कि पार्क दिखाए जाते हैं पीछे से, और अब ये चीता शिकार की खोज में बैठा हुआ है, अब ये शिकार करेगा, लेकिन ये इस पल का इंतजार कर रहा है कि शिकार उसके एकदम करीब आ जाए। मतलब सामने पिक्चर चलती रहती है, पीछे से डॉक्यूमेंट्री में आवाज आती रहती है ना, तो वैसी ही आवाज जो है वो बराक ओबामा ने दी है। किसमें दी है? The great our great our great national park में। ये आपकी नेटफ्लिक्स में प्रसारित हो रही है, आप चाहें तो इनकी आवाज सुन सकते हैं। इसके लिए इन्हें एमी अवार्ड दिया गया है। एमी अवार्ड जो है, जो है ये आपका यूएसए में एक्सीलेंस इन टेलीविजन के लिए दिया जाता है, यानी कि टेलीविजन की कैटेगरी में जो बढ़िया काम करते हैं उनको एमी अवार्ड से सम्मानित किया जाता है। बाकी के पुरस्कारों की घोषणा कल देर रात हुई, तो इन, इन बाकी के जो पुरस्कार है वो मैं आपको कल बताऊंगा। तो फिलहाल बराक ओबामा वाला जो था वो अभी हाल ही में दे दिया गया है। व्लादिमीर जेलेंस्की की बात की जाए तो इन्हें अभी हाल ही में लिबर्टी मेडल से सम्मानित किया गया था। किस मेडल से सम्मानित किया गया था? लिबर्टी मेडल से सम्मानित किया गया था। व्लादिमीर जेलेंस्की को अभी हाल ही में लिबर्टी मेडल से सम्मानित किया गया था, ये याद रखिएगा। व्लादिमीर जेलेंस्की कौन है? यूक्रेन के राष्ट्रपति हैं। तो पूर्व अमेरिकी राष्ट्रपति बराक ओबामा ने Netflix documentary our great national park, जिसमें दुनिया भर के राष्ट्रीय उद्यान शामिल हैं, में अपनी आवाज देने के लिए एमी पुरस्कार जीता है। ड्वाइट आइजनहावर के बाद एमी पुरस्कार जीतने वाले ओबामा दूसरे राष्ट्रपति हैं, अमेरिकी राष्ट्रपति हैं। इससे पहले ओबामा को उनके संस्मरण the audacity of hope a promise land के ऑडियो बुक के वाचन के लिए भी ग्रैमी पुरस्कार मिल चुके हैं। फिर इस बार इनकी जो पुस्तक आई थी ए प्रॉमिस लैंड 2021 में आई थी ये पुस्तक। ए प्रॉमिस लैंड जो है, अगर आपसे कभी पूछा जाए कि ये पुस्तक किसकी है तो याद रखिएगा ये आपकी बराक ओबामा की पुस्तक है। किसकी पुस्तक है? Barack Obama. Barack Obama का पूरा नाम बराक हुसैन ओबामा है, जो 2009 से लेके 2017 तक, 2009 से लेके 2017 तक आपके अमेरिका के राष्ट्रपति रहे थे। 2009 से लेके 2017 तक अमेरिका के राष्ट्रपति रहे थे। चवालीसवें प्रेसिडेंट रहे ये, फोर्टी फोर्थ प्रेसिडेंट रहे। दो कार्यकाल जो थे वो लगभग इन्होंने जीते थे। अमेरिका में राष्ट्रपति का कार्यकाल आठ चार साल का होता है, तो चवालीसवें राष्ट्रपति बराक ओबामा थे, पैंतालीसवें वो बन गए अपने, क्या नाम था उनका, डोनाल्ड डक, है ना, डोनाल्ड ट्रंप। और छियालीसवें कौन बन गए? जो बाइडन बन गए। तो अमेरिका के राष्ट्रपति थे प्रॉमिस लैंड, इनकी पुस्तक है, इसको याद रखिएगा। एमी पुरस्कार अभी हाल ही में इनको दिया गया है। ठीक, आगे चलते हैं। एक्सीलेंस इन टेलीविजन की कैटेगरी में दिया जाता है। अभी हाल ही में जो इंपॉर्टेंट अवार्ड दिए गए, आइए उनके ऊपर एक नजर डालते हैं। एंजेला मार्केल, एंजेला मार्केल कौन है? जर्मन की पूर्व चांसलर है। इस साल इनको एक बहुत ही प्रतिष्ठित अवार्ड दिया गया है। एंजेला मार्केल को इस बार यूनेस्को द्वारा यूनेस्को पीस प्राइज दिया गया है। कौन सा प्राइज दिया गया? यूनेस्को पीस प्राइज 2022, यूनेस्को विश्व शांति पुरस्कार, ग्लोबल पीस प्राइज इस बार किसको दिया गया? जर्मन की पूर्व सांसद एंजेला मार्केल को। प्रोफेसर रामाधर सिंह को अभी हाल ही में US heritage hall of fame में शामिल किया गया है। किसमें शामिल किया गया? US heritage hall of fame में शामिल किया गया है। ये यूरिटस US heritage hall of fame में शामिल होने वाले पहले साइकोलॉजिस्ट है, यानी कि मनोवैज्ञानिक है। पुनीत आर राजकुमार को अभी हाल ही में कर्नाटक सरकार ने कर्नाटक रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया। कर्नाटका रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया। मरणोपरांत, मरणोपरांत कर्नाटक रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया। आर्य आगा है, अग, अगला है आर्या वॉलवेकर। आर्या वॉलवेकर इनको मिस इंडिया यूएसए 2022 चुना गया। क्या चुना गया? मिस इंडिया यूएसए 2022 चुना गया। मिस इंडिया यूएसए 2022 चुना गया। इसके अलावा कौशिक राजशेखर, कौशिक राजशेखर को ग्लोबल एनर्जी अवार्ड से सम्मानित किया गया। ग्लोबल एनर्जी अवार्ड से सम्मानित किया गया। ये सारे के सारे वो अवार्ड हैं जो पिछले महीने के दौरान दिए गए हैं। मैं रिवाइज कराता हूं आपको इस तरीके से। केपी कुमारन जेसी डैनियल अवार्ड से सम्मानित किया गया। केपी कुमारन को जेसी डैनियल अवार्ड से सम्मानित किया गया। केपी कुमारन को जेसी डैनियल अवार्ड से सम्मानित किया गया है। मलयालम सिनेमा के क्षेत्र में यह पुरस्कार दिया जाता है। पिछली बार यह हरिहरन को दिया गया था। सोराई पोटरू अभी हाल ही में अड़सठवें नेशनल फिल्म अवार्ड की घोषणा हुई। किसकी घोषणा हुई? नेशनल फिल्म अवार्ड की, जिसमें बेस्ट फिल्म का अवार्ड किसको गया था? सोराय पोटरू को। बेस्ट फिल्म का अवार्ड किसको गया था? सोराय पोटरू को। जबकि बेस्ट एक्टर का पुरस्कार किसको दिया गया था? बेस्ट एक्टर का पुरस्कार अजय देवगन, अजय देवगन और सूर्या को। सूर्या ने सूरराय पोटरू में मेन लीड रोल निभाया है। जबकि बेस्ट एक्टर का पुरस्कार दिया गया था अपर्णा बाला मुरली को। अपर्णा बाला मुरली, जिन्होंने सूरराय पोटरू में मेन लीड वीमेन का रोल निभाया है, लीड अभिनेत्री का रोल निभाया है अपर्णा बाला मुरली, बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड। दिया मिर्जा और अफरोज शाह को अभी हाल ही में मदर टेरेसा मेमोरियल अवार्ड से सम्मानित किया गया। कौन से अवार्ड से सम्मानित किया गया? मदर टेरेसा मेमोरियल अवार्ड से सम्मानित किया गया। मदर टेरेसा मेमोरियल अवार्ड से सम्मानित किया गया।
पल्लवी सिंह, पल्लवी सिंह, पल्लवी सिंह को अभी हाल ही में आपका मिस, मिसेज यूनिवर्स डिवाइन चुना गया है। क्या चुना गया? मिसेज, याद रखिएगा, Mrs Universe Divine, Mrs Universe Divine चुना गया। मारीना बियाजोस्का, ये चार लोगों में से एक है जिनको फील्ड मेडल से सम्मानित किया गया। फील्ड मेडल जो है गणित के क्षेत्र में दिया जाने वाला सर्वोच्च पुरस्कार है और ये 40 साल से कम उम्र के जो भी वैज्ञानिक गणित में काम करते हैं उनको दिया जाता है। ये पुरस्कार प्राप्त करने वाली दूसरी महिला है और ये यूक्रेन से बिलोंग करती हैं। ये पुरस्कार प्राप्त करने वाली ये दूसरी महिला है, भारत भारतीय निकलने वाला था, ये दूसरी महिला है। अभी तक केवल दो महिलाओं को ये पुरस्कार प्राप्त हुआ है। पल्लवी सिंह हो गया। सिनी सेट्टी कर्नाटका से है, इन्हें फेमिना मिस इंडिया चुना गया है। इन्हें इस बार फेमिना मिस इंडिया चुना गया है और ये भारत की तरफ से आपका जो मिस वर्ल्ड पेजेंट होगा ना उसमें पार्टिसिपेट करेंगे, मिस इंडिया 2022। मारीना तबस्सुम, मारीना तबस्सुम जो है ये आपकी बांग्लादेश की रहने वाली है। इनको अभी हाल ही में Lisbon, Lisbon Triennale life time achievement award से दिया गया। Lisbon Triennale life time achievement, millennium एक शब्द छूट गया है, Lisbon Triennale millennium life time award सम्मानित किया गया है। ये आर्किटेक्ट के क्षेत्र में दिया जाता है, ये एक आर्किटेक्ट है और इनको आर्किटेक्ट के रूप में ये अवार्ड दिया गया है। आर्किटेक्ट के क्षेत्र में दिया जाना बड़ा पुरस्कार है। बांग्लादेश की रहने वाली मरीना तबस्सुम। अच्छा, एक और है बांग्लादेश की फहमीदा अजीम, फहमीदा अजीम बांग्लादेश की है, फहमीदा अजीम। अभी बांग्लादेश की स्लाइड आती तो मैं उसमें बता देता। इनको अभी हाल ही में पुलित्जर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। पुलित्जर, पुलित्जर प्राइज से सम्मानित किया गया है, बांग्लादेश की है और 2022 वाले से सम्मानित की गई है। फहमीदा अजीम, ये भी बांग्लादेश की है, फहमीदा अजीम, याद रखिएगा। सड़सठवें फिल्म फेयर अवार्ड की घोषणा हुई है जिसमें बेस्ट फिल्म का अवार्ड गया है 83 को। 83 को क्या दिया गया? बेस्ट फिल्म का अवार्ड दिया गया है। और 83 के लिए ही रणवीर सिंह को बेस्ट एक्टर का अवार्ड दिया गया है, जबकि बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड किसको दिया गया? मिम्मी, मिम्मी यानी कृति सेनन, कृति सेनन को मिम्मी के लिए बेस्ट एक्ट्रेस यानी कि सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार दिया गया है। तो ये रहे आपके पुरस्कार, इनको याद रखिएगा। Angela Merkel UNESCO peace prize से सम्मानित की गई। Professor Ramadhar Singh US heritage hall of fame, Puneeth R Rajkumar Karnataka Ratna, Arya Walvekar Miss India USA 2022, Kaushik Rajshekhar global energy award, KP Kumaran JC Daniel award, Soorarai Pottru अड़सठवां नेशनल फिल्म अवार्ड की घोषणा जिसमें बेस्ट फिल्म का अवार्ड दिया गया है। इसके बाद बेस्ट एक्टर अजय देवगन और सूर्या, जबकि बेस्ट एक्ट्रेस अपर्णा बाला मुरली।
दिया मिर्जा और अफरोज शाह को मदर टेरेसा मेमोरियल अवार्ड से सम्मानित किया गया। पल्लवी सिंह को मिसेज यूनिवर्स डिवाइन से सम्मानित किया गया। मारिना वियाजोस का फील्ड मेडल से सम्मानित होने वाली दूसरी महिला बनी है। सिनी सेट्टी कर्नाटक की रहने वाली है, फेमिना मिस इंडिया 2022 चुनी गई। Marina Tabassum Lisbon Triennale Millennium Award जो कि आर्किटेक्ट के क्षेत्र में यानी आर्किटेक्चर के क्षेत्र में दिया जाता है, उसको पाने वाली महिला बनी है। और सड़सठवां फिल्म फेयर अवार्ड घोषित हुआ जिसमें तिरासी बेस्ट फिल्म पाई है। रणवीर सिंह जो है वो बेस्ट एक्टर और कृति सेनन को बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड दिया गया। Very very good morning everyone. चलिए आगे बढ़ते हैं। SEPTEMBER 2022 में प्रधानमंत्री मोदी ने किस देश के प्रधानमंत्री के साथ Maitri super thermal power project की यूनिट एक का संयुक्त रूप से अनावरण किया है? तो आप सभी को पता है बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना जो है वो भारत में चार दिवसीय यात्रा पर है। और प्रधानमंत्री शेख हसीना, अच्छा आपको बताया नहीं कि हम आ रहे हैं बांग्लादेश, हमको तो बताया था कि आ रहे हैं। तो फिलहाल मैंने आपको बताया था कि प्रधानमंत्री शेख हसीना जो है वो वर्तमान समय में भारत दौरे पर हैं और चार दिवसीय यात्रा पर हैं। इसमें इन्होंने मैत्री नाम का एक थर्मल पावर प्लांट जो है वो बांग्लादेश में डेवलप हो रहा है। बांग्लादेश में एक जगह है बगेरहाट, बगेरहाट, बागेरहाट, बांग्लादेश में एक जगह है बागेरहाट। बागेरहाट में इसकी दो यूनिट लगाई जाएंगी। इसकी दो यूनिट लगाने में एक इसकी यूनिट बागेरहाट में लगाई जाएगी और एक रामपाल में लगाई जाएगी। रामपाल थोड़ी दूर पर ही है। दो यूनिट लगनी है। यूनिट वन का अनावरण अभी हाल फिलहाल किया गया है और अगर ये पूरी तरीके से बन जाता है तो 1320 मेगावाट जो है वो बांग्लादेश का नेशनल ग्रिड और उसकी उत्पादन क्षमता बढ़ जाएगी। यानी ये 1320 मेगावाट के हैं, 660 मेगावाट का एक, एक यूनिट है, दो यूनिट मिलाकर के 1320 मेगावाट का हो जाएगा। ये कहां पर लग रहा है? बांग्लादेश के बागेरहाट। साफ साफ लिख देता हूं, बांग्लादेश के बागेरहाट में इसको लगाया जा रहा है। कहां पे लगाया जा रहा है? बांग्लादेश का बागेरहाट एक जगह है, वहां पर मैत्री नाम की ये चीज लगाई जा रही है। अच्छा, मैत्री नाम का एक एक्सरसाइज भी होता है। मैत्री नाम का जो एक्सरसाइज होता है वो भारत और थाईलैंड के बीच में होता है। 2019 से नहीं हुआ है, 2019 में लास्ट टाइम हुआ था मेघालय के उमरोई में भारत और थाईलैंड के बीच में। अभी हाल फिलहाल भारत और बांग्लादेश के बीच में एक नदी को लेकर के समझौता हुआ है और 25 साल बाद किसी नदी को जल के, जल के बंटवारे को लेकर भारत और बांग्लादेश के बीच में समझौता हुआ है। ये नदी जो है ये बराक नदी की सहायक नदी है, कुशियारा नदी। कुशियारा नदी के पानी के बीच में समझौता हुआ है भारत और बांग्लादेश को लेकर के। तो राइट आंसर यहां पर क्या हो जाएगा? बांग्लादेश। बांग्लादेश की प्रधानमंत्री है शेख हसीना, वर्तमान समय में भारत के दौरे पर है। तो फिलहाल अगर बात करें तो बागेरहाट डिस्ट्रिक्ट जो आपका खुलना में है वहां पर इसको डेवलप किया जा रहा है। प्रधानमंत्री मोदी और बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना ने संयुक्त रूप से SEPTEMBER 2022 में Maitri super power super thermal power project unit one का अनावरण किया। अब सुपर थर्मल पावर यूनिट का मतलब यह हुआ कि ये कोयले से चलने वाला संयंत्र है।
परियोजना का निर्माण भारत की रियायती वित्त पोषण योजना के तहत किया जा रहा है। वार्ता के बाद सात समझौते पर आदान प्रदान हुआ। इसमें आपका दूरदर्शन के और बांग्लादेश का एक चैनल है, उसके भी ब्रॉडकास्टिंग को लेकर भी समझौता हुआ है। लेकिन जो इंपॉर्टेंट बात है वो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से यही इंपॉर्टेंट है कि मैत्री एक प्रोजेक्ट जो है वो भारत किस देश के साथ बना रहा है, किस देश में इन्वेस्ट कर रहा है। तो ये प्रोजेक्ट जो है बांग्लादेश में लगाया जा रहा है। इससे बिजली के जो पैसे आएंगे वो कहीं ना कहीं भारत में भी आएंगे। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि जिस नदी को लेकर के 25 साल बाद आपका भारत और बांग्लादेश के बीच में एक समझौता हुआ है, वो नदी कौन सी है? कुशियारा नदी है। उस नदी का नाम जरूर याद रखिएगा, ठीक है। बांग्लादेश के बीच में संप्रीति एक्सरसाइज होता है, दसवां एक्सरसाइज अभी हाल ही में संपन्न हुआ था। संप्रीति का दसवां संस्करण कहां पर संपन्न हुआ था? इस बार बांग्लादेश में हुआ था। संप्रीति भारत और बांग्लादेश के बीच में होता है। आइए अब आपको ले चलते हैं केरला। केरल में एक बहुत ही रोचक प्रतियोगिता होती है जिसे कहा जाता है नेहरू बोट प्रतियोगिता। नेहरू बोट प्रतियोगिता उन्नीस सौ बावन से लगातार जारी है और इसमें सबसे इंपॉर्टेंट कई सारी बड़ी-बड़ी नावें होती हैं और उसमें कई सारे लोग एक साथ मिलाकर चप्पू चलाते हैं। तो हाल फिलहाल जो है ये केरला में आयोजित हुई। केरल में ये कहां पर आयोजित होती है? ये अड़सठवां संस्करण था नेहरू ट्रॉफी का, पुन्नमदा झील पर। तो अगर आपसे पूछा जाए कि ये ना पूछा जाए नेहरू बोट की प्रतियोगिता कहां पर हुई है, नेहरू ट्रॉफी बोट प्रतियोगिता कहां पर हुई, ये पूछा जा सकता है कि पुन्नमदा झील किस राज्य में है। तो पुन्नमदा झील कहां पर है? केरला में है। तो आपको ये याद रखना है। आगे बढ़ते हैं। केरल में 4 सितंबर 2022 को अल्लापुझे जिला, अल्लापुझा जिला पुन्नमदा झील के अड़सठवीं नेहरू ट्रॉफी बोट रेस आयोजित की गई है। 20 स्नेक नौका, स्नेक नौका मतलब वो जो पतली सी नाव होती है उसको स्नेक नौका कहते हैं, वो काफी बड़ी सी होती है। तो एक प्रतिष्ठित ट्रॉफी के लिए प्रतिस्पर्धा हुई जिसे चुंदन वोलम्स भी कहा जाता है, है ना, चुंदन वेलोम्स भी कहा जाता है इन्हें। तो प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू का इस ट्रॉफी पर हस्ताक्षर है और इस ट्रॉफी के लिए अभी हाल ही में प्रतियोगिता हुई है। श्रीनगर की डल झील के 24 शिकारा पैडलर्स ने भी बोट रेस में हिस्सा लिया था, जबकि पल्लतुर्थी बोट क्लब महादेवी काडू कट्टिल थेकथिल चुंदन ने अल्लापुझा में पुन्नमदा झील के सांप नौकाओं के लिए नेहरू ट्रॉफी की दौड़ में अपनी पहली जीत दर्ज कर ली है। यानी कि ये प्रतियोगिता किसने जीती है? पल्लथुर्थी बोट क्लब के महादेवी काडू कट्टिल थेकदिल चुंदन ने जीती है। नाम इतना खतरनाक है, याद करना मुश्किल है। तो फिलहाल आपको ये याद रखना है कि ये कौन सा संस्करण था। ये आपका अड़सठवां संस्करण था। कहां पर आयोजित हुआ? पुन्नमदा झील में, केरल में। आगे चलते हैं, कर्नाटक लेके चलते हैं। किस राज्य सरकार ने 5 सितंबर 2022 को पुदुमाई पेन, जब मैंने इस योजना को पढ़ा मुझे लगा था पेन दे रहे हैं, लेकिन फिर बाद में पता पुदुमाई पेन का मतलब होता है मॉडर्न वुमेन। एक्चुअल में जो महिलाएं या जो लड़कियां, जो बालिकाएं तमिलनाडु के अंदर आपकी, हाँ हाँ तमिल एम के स्टालिन, सॉरी कंफ्यूज हो रहा था मैं, कर्नाटक तो नहीं है, तमिलनाडु के अंदर जो भी कक्षा छह से लेकर बारह तक पढ़ चुकी हैं, गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ चुकी हैं, ये पहली शर्त है, गवर्नमेंट स्कूल में उनको पढ़ा होना जरूरी है। और फिर वो आगे की पढ़ाई के लिए आगे जाना चाहती हैं, यानी हायर एजुकेशन के लिए जाना चाहती हैं, ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन करना चाहती हैं, तो उनको हर महीने एक हजार रुपए इस योजना के द्वारा दिए जाएंगे। और इस योजना के उद्घाटन के दौरान वहां पर अरविंद केजरीवाल जी भी उपस्थित थे। तो तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन ने 5 सितंबर 2022 को चेन्नई में पुधुमाई पेन योजना शुरू की है। इसका मतलब होता है आधुनिक महिला। इस योजना के तहत सरकारी स्कूलों में 6 से 12 तक पढ़ने वाली सभी छात्राओं को उच्च शिक्षा प्राप्त करने के लिए प्रति माह एक हजार रुपए दिए जाएंगे। इस योजना का लक्ष्य हर साल 6 लाख लड़कियों को लाभान्वित करना है और इसके कार्यान्वयन के लिए बजट में छह सौ अट्ठानवे करोड़ रुपए अट्ठानवे करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। आगे एक और न्यूज, भारतीय मूल की बैरिस्टर सुएला ब्रेवरमैन को यूनाइटेड किंगडम की नई गृह सचिव बनाया गया है। अभी तक गृह सचिव के रूप में प्रीति पटेल काम कर रही थी, तो हमारे लिए थोड़ी सी राहत की खबर है कि एक इंडियन भारतीय मूल की ही सुवेला ब्रेवरमैन जो है वो वहां पर गृह सचिव बनाई गई। जैसा कि आप सभी को पता है कि अभी हाल ही में ब्रिटेन में प्रधानमंत्री के चुनाव हुए हैं, जिसमें ऋषि सुनक हार गए हैं और लिज ट्रस ने जीत दर्ज की है। अब लिज ट्रस जो है वो ब्रिटेन की नई प्रधानमंत्री हैं, लेकिन सुनने में आ रहा है कि ऋषि सुनक के आसपास के जितने भी लोग थे, जितने भी ऋषि सुनक के सगे वाले थे, वो सबको वहां से हटा रही हैं और एक नए तरीके से वहां पर कैबिनेट को फॉर्म कर रही हैं। तो सुवेला ब्रेवरमैन जो है इन्होंने प्रीति पटेल की जगह ली है। भारतीय मूल की बैरिस्टर, बैरिस्टर का मतलब होता है वकील, सुएला ब्रेवरमैन यूनाइटेड किंगडम की नई गृह सचिव बन गई है। प्रधानमंत्री लिज ट्रस ने उन्हें नए गृह सचिव के रूप में नियुक्त किया है। उन्होंने भारतीय मूल की अपनी सहयोगी प्रीति पटेल की जगह ली। उन्होंने बोरिस जॉनसन के नेतृत्व वाली पिछली सरकार में अटॉर्नी जनरल के रूप में भी कार्य किया था। तो यहाँ पर सुवेला ब्रेवरमैन का नाम जरूर याद रखिएगा। लिज ट्रस जो है वो यूके की नई प्रधानमंत्री बन गई है। इनको जानते हैं, ये आपने कई फिल्मों में इनको देखा होगा, साउथ इंडियन फिल्मों में। हाल ही में लोकनायक फाउंडेशन साहित्य पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? इनका नाम है तनिकेला भरनी। तनिकेला भरनी एक प्रसिद्ध लेखक भी हैं और साथ साथ अभिनेता भी हैं। इनको अभी हाल ही में लोकनायक फाउंडेशन पुरस्कार से सम्मानित किया गया, जो कि साहित्य के क्षेत्र में दिया जाने वाला पुरस्कार है। 5 सितंबर 2022 को तेलुगु लेखक और अभिनेता तनिकेला भरनी को लोकनायक फाउंडेशन अठारहवां लोकनायक फाउंडेशन अवार्ड के वार्षिक साहित्य पुरस्कार के साथ कला भारती सभागार विशाखापत्तनम आंध्र प्रदेश में आयोजित एक पुरस्कार समारोह में प्रस्तुत किया गया। मिजोरम के राज्यपाल कंभमपति हरिभाऊ, जिन्होंने मुख्य अतिथि के रूप में भाग लिया, ने अभिनेता मंच मोहन बाबू और अन्य लोगों के साथ तनिकेला भरनी को पुरस्कार से सम्मानित किया। लोकनायक फाउंडेशन पिछले 18 वर्षों से वार्षिक पुरस्कार दे रहा है। लोकनायक फाउंडेशन अवार्ड इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन आजकल कुछ भी भरोसा नहीं है किस तरीके के अवार्ड वो पूछ लें, इसलिए कोई भी अवार्ड मैं छोड़ता नहीं हूँ। लोकनायक फाउंडेशन दिया गया है तनिकेला भरनी, क्योंकि ये प्रसिद्ध अभिनेता को मिला है, तो हो सकता है ये आपके एग्जाम में आ जाए। आगे ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट न्यूज, केंद्र की प्रमुख योजना पोषण अभियान को लागू करने में बड़े राज्यों में कौन सा राज्य शीर्ष पर रहा है? तो महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, गुजरात ने टॉप स्थान हासिल किया है। तीन राज्यों ने एक साथ टॉप स्थान हासिल किया है। तो केंद्र की प्रमुख योजना पोषण अभियान को लागू करने में बड़े राज्यों में महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश और गुजरात अव्वल रहे हैं। नीति आयोग की रिपोर्ट के अनुसार छोटे राज्यों में बेहतर प्रदर्शन करने में करने वाले मामलों में सिक्किम सबसे आगे रहा है। भारत में पोषण के स्तर पर प्रगति संरक्षण महामारी के समय में पोषण अभियान शीर्षक से जारी रिपोर्ट में कहा गया 19 बड़े राज्यों में से 12 का क्रियान्वयन अंक 70% से अधिक है।
केंद्र शासित प्रदेशों में दादरा नगर हवेली तथा दमन और दीव शीर्ष स्थान पर रहे, जबकि पंजाब और बिहार पोषण अभियान में पूर्ण रूप से क्रियान्वयन के मामले में बड़े राज्यों की श्रेणी में सबसे निचले पायदान पर रहे हैं, यानी कि पंजाब और बिहार में जो है वो पोषण अभियान को सही से लागू नहीं किया गया। अभी हाल ही में पोषण सप्ताह मनाया गया एक से लेकर सात SEPTEMBER. आपका जो SEPTEMBER वीक होता है इसे न्यूट्रिशन मंथ यानी पोषण माह के रूप में भी मनाया जाता है। तो हाल फिलहाल कौन से राज्य शीर्ष पर रहे हैं? महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश और गुजरात टॉप पर रहे हैं। छोटे राज्यों की श्रेणी में सिक्किम और जबकि केंद्र शासित प्रदेशों के मामले में दादरा नगर हवेली जो है वो टॉप पर रहे हैं। अब बारी उत्तर प्रदेश की। कौन सा राज्य 9.12 मिलियन मामलों के साथ ई अभियोजन पोर्टल के माध्यम से मामलों के निपटान और प्रविष्टि की संख्या में शीर्ष पर रहा है? तो ये रहा है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश जो है ई अभियोजन पोर्टल का उपयोग करने के मामले में सबसे ज्यादा टॉप पर रहा है। ई अभियोजन पोर्टल एक ऐसा पोर्टल है जिसमें किसी भी तरीके के विवाद या किसी भी तरीके के जो भी मुकदमे वगैरह होते हैं उसकी प्रविष्टि वहां पर दर्ज की जाती है और फिर बाकायदा उसको ट्रैक किया जाता है कि कब उसका निपटान हुआ, कब उसमें कौन-कौन सी डेट आई, क्या हुआ, कैसे। इसके जरिए ही आप ये जान पाते हैं कि कौन-कौन से केसेस जो हैं वो अदालत में लगे हुए हैं, कौन-कौन से केसेस पे अभी सुनवाई होनी है, कब उसकी सुनवाई होनी है। तो इसका प्रयोग जो है वो सबसे ज्यादा मात्रा में किसने किया है? उत्तर प्रदेश ने किया है। तो यूपी चार लाख सत्तर हजार से अधिक प्रविष्टियों के साथ ई अभियोजन पोर्टल के मामलों में ऑनलाइन निपटान में भी शीर्ष पर रहा है, जबकि इस सूची में मध्य प्रदेश एक लाख सत्तर हजार और गुजरात एक लाख पच्चीस हजार के साथ दूसरे और तीसरे स्थान पर रहा है। ई अभियोजन पोर्टल डिजिटल इंडिया मिशन के तहत स्थापित एक आपराधिक मामलों की डिजिटल हैंडलिंग है। केंद्र सरकार द्वारा प्रबंधित होता है या जघन्य अपराधों से आपराधिक मुकदमों को जल्दी से निपटाने के लिए अदालतों और आपराधिक अभियोजन प्रणालियों की मदद करने के लिए गृह, आईटी और कानून मंत्रालयों की पहल के साथ स्थापित एक पोर्टल है और इसमें सभी लोग जो है वो मिलकर के काम करते हैं। तो ई अभियोजन पोर्टल जो है इसका प्रयोग सबसे ज्यादा किस राज्य ने किया है? उत्तर प्रदेश ने किया है। आगे बढ़ते हैं और एक और इंपॉर्टेंट न्यूज कवर करते हैं। कौन सा शहर learning cities UNESCO global network में शामिल हुए हैं? तो वारंगल, त्रिशूर और नीलांबुर। वारंगल आपका तेलंगाना में है। वारंगल जो है इसको यूनेस्को का अभी हाल ही में दूसरा आप कह सकते हैं नॉमिनेशन मिला है। इससे पहले इसे यूनेस्को वारंगल में ही है रामप्पा टेम्पल, रामप्पा काकतीय रुद्रेश्वर रामप्पा टेम्पल जो है ये आपका तेलंगाना वारंगल में ही है। इसको पिछले साल यूनेस्को की हेरिटेज लिस्ट में शामिल किया गया था। अब यूनेस्को की global cities of learning network, global network for learning cities और global network for learning cities जो है इसके अंदर शामिल किया गया है। इसमें वर्तमान समय में आपको कुछ दो सौ चौरानवे जिले जो हैं, दो सौ छियानवे जिले हैं, चौ नहीं, दो सौ चौरानवे जिले हैं छिहत्तर देशों से। तो वर्तमान समय में ये जो नेटवर्क काफी बड़ा हो चुका है। 2013 से इस नेटवर्क सिटीज को, इस नेटवर्क को शुरू किया गया था। इसमें उन सिटीज को शामिल किया जाता है जो जीने की कला सिखाते हैं, यानी कि वो पूरी तरीके से अपनी पुरानी संस्कृति के आधार पर अपने आप को जिंदा बनाए हुए हैं, जीवंत बनाए हुए हैं और रूढ़ रूट चीजों से जुड़े हुए हैं, यानी कि इंडस्ट्री वगैरह से इससे मतलब नहीं, कृषि कार्यों में जुड़े हुए हैं या कोई क्राफ्ट शिप वहां पर चल रही है उससे जुड़े हुए हैं और उससे अपनी आजीविका पूरा का पूरा जिला जो चला रहा है उसके आधार पर इसको दिया जाता है। तो 2013 में आपका वारंगल जो है तेलंगाना, त्रिशूर और नीलांबुर ये केरला के हैं, इनको अभी हाल ही में शामिल किया गया।
तो तेलंगाना का वारंगल और केरल का त्रिशूर और नीलांबुर यूनेस्को के global network of learning cities में शामिल हो गए। इस साल चवालीस देशों के सतहत्तर शहर हाल ही में इस सूची में शामिल हुए हैं। शहरों को स्थानीय स्तर पर अपने समुदाय को आजीवन सीखने को बढ़ावा देने के लिए, स्थानीय स्तर पर अपने समुदाय को आजीवन सीखने का बढ़ावा देने के लिए उनके उत्कृष्ट प्रयासों के सम्मान में इस सूची में शामिल किया गया। मतलब वहां पर कोई ना कोई एक ऐसी चीजें चल रही हैं या कोई ना कोई एक ऐसी चीज है, कोई ना कोई ऐसी विधा है जिसको सीख करके लोग अपना जीवन यापन कर सकते हैं, इसलिए इस अवार्ड को दिया जाता है। थोड़ा सा और डिटेल में पढ़ते हैं इसको। नीलांबुर की बात करें तो नीलांबुर जो है वो केरल का, ये दिख नहीं रहा होगा, कोई बात नहीं, देखने की जरूरत नहीं, आप सुनिए केवल। नीलांबुर केरल का एक प्रसिद्ध इको टूरिज्म डेस्टिनेशन है। यहाँ की अधिकांश आबादी कृषि और संबद्ध उद्योगों पर निर्भर है। नीलांबुर के इस सूची में शामिल होने से सामुदायिक स्वामित्व, लैंगिक समानता, समावेशिता के माध्यम से सतत विकास को और बढ़ावा मिलेगा। साथ ही शहर में रोजगार के अवसर पैदा करना और संयुक्त राष्ट्र विकास लक्ष्यों के प्राप्त करना भी है। त्रिशूर केरल का है, शैक्षणिक और अनुसंधान संस्थानों का एक महत्वपूर्ण केंद्र है। इसे केरल की सांस्कृतिक राजधानी माना जाता है। इसे विशेष रूप से सोने की कला यानी आभूषण उद्योग में विशेष रूप से आगे माना जाता है। यूनेस्को की सूची में शामिल होने से त्रिशूर अपनी बौद्धिक शैक्षिक आभूषण कलाओं को दुनिया से परिचित करवा पाएगा। वारंगल तेलंगाना की सांस्कृतिक विरासत वाला शहर है। यह राज्य प्रमुख पर्यटन स्थल है। यहाँ हर साल बत्तीस लाख से ज्यादा पर्यटक आते हैं। वारंगल की अर्थव्यवस्था मुख्य रूप से कृषि और औद्योगिक केंद्रों पर निर्भर करती है। UNESCO global network of learning cities में शामिल होने के बाद इस शहर में विकास में और तेजी आएगी। तो नीलांबुर, त्रिशूर ये केरल के हैं, जबकि वारंगल जो है वो आपका तेलंगाना का है। इसके अलावा यूनेस्को द्वारा क्रिएटिव सिटीज नेटवर्क की भी सूची जारी की जाती है। अभी हाल ही में श्रीनगर को इसमें शामिल किया गया क्रॉप्स एंड फॉक श्रेणी में। मुंबई फिल्म की कैटेगरी में 2019 में शामिल किया गया था। हैदराबाद गैस्ट्रोनॉमी के क्षेत्र में 2019 में शामिल किया गया था। Chennai creative city of music के रूप में शामिल किया गया था। Jaipur crafts and folk arts श्रेणी में शामिल किया गया था। वाराणसी 2015 में सबसे पहले क्रिएटिव सिटी ऑफ म्यूजिक के रूप में यूनेस्को के क्रिएटिव सिटीज ऑफ नेटवर्क में शामिल हुआ था। क्रिएटिव सिटीज ऑफ नेटवर्क में ऐसे जगहों को शामिल किया जाता है जिसमें किसी विशेष कला या, या कल्चरल या इस तरह की चीजें होती हैं और उनको वहां पे शामिल किया जाता है। फिलहाल ये पांच चीजों में शामिल किया जाता है, जैसे craft and folk, film, gastronomy, creative city of music, folk art, इसमें इस वगैरह में शामिल किया जाता है। इसके अलावा एक और चीज होती है, वो होती है intangible cultural heritage. Intangible cultural heritage, heritage का मतलब विरासत स्थल से ही नहीं है। हेरिटेज का मतलब कुछ ऐसी विधाएं, कुछ ऐसी कलाएं जो कई सालों से, कई वर्षों से, लगातार कई सौ वर्षों से चली आ रही हैं और आज भी जिंदा है। जैसे कि पिछली बार 2021 में आखिरी बार इंटेंजिबल हेरिटेज में शामिल हुआ था आपका दुर्गा पूजा, जो कि कलकत्ता में मनाया जाता है। सबसे पहले वैदिक चैंटिंग 2008 में शामिल हुई थी, रामलीला 2008 में शामिल हुई थी, कोडियाट्टम ये 2000, कोडियाट्टम एक तरह का संस्कृति थिएटर है, ये 2008 में शामिल हुआ था। रम्मान ये आपका गढ़वाल हिमालय में होने वाला मेला है, उत्तराखंड में होता है।
ये शामिल हुआ था। तो intangible creative intangible cultural heritage में वर्तमान समय में भारत की चौदह चीज़ें शामिल हैं। कितनी चौदह, कितनी चीज़ें शामिल हैं? चौदह चीज़ें शामिल हैं। दुर्गा पूजा सबसे आखिर में शामिल हुआ था। अभी हाल ही में गरबा को नॉमिनेट किया गया है इसी लिस्ट में शामिल होने के लिए। गरबा गुजरात का एक नृत्य है। आगे बढ़ते हैं। सितंबर 2022 में किस कंपनी ने भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड के टाइटल स्पॉन्सर के रूप में पेटीएम की जगह ली है? तो ये है मास्टर कार्ड। मास्टर कार्ड ने पेटीएम की जगह ले ली है, पेटीएम बाहर हो गया है और मास्टर कार्ड ने अब आपके बीसीसीआई के लोगों पर आपको मास्टर कार्ड नज़र आएगा। तो अमेरिकी वित्तीय कंपनी मास्टर कार्ड ने भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड के टाइटल स्पॉन्सर के रूप में पेटीएम की जगह ली है। इसके साथ मास्टर कार्ड भारत में होने वाले सभी अंतर्राष्ट्रीय मैचों, चाहे वो महिला हो चाहे वो पुरुष हो, उसमें वो टाइटल स्पॉन्सर के रूप में रहेगा। इसमें Irani trophy, Duleep trophy, Ranji trophy जैसे घरेलू मैच भी शामिल रहेंगे। पेटीएम के पास बीसीसीआई के टाइटल स्पॉन्सर के तौर पर सात साल के राइट्स थे। सितंबर 2022 में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ जो श्रृंखला होने वाली है उसमें भी बीसीसीआई के टाइटल स्पॉन्सर के रूप में कौन रहेगा? आपका मास्टर कार्ड रहेगा। मास्टर कार्ड की बात करें तो मास्टर कार्ड का हेडक्वार्टर जो है वो न्यूयॉर्क में है और वर्तमान समय में माइकल मिबेज माइकल मेबेज जो है वो वर्तमान समय में इसके सीईओ है। माइकल मेबेज जो है वर्तमान समय में इसके सीईओ है। अब बात कर लेते हैं killer point cricket current affairs की। इस बार रणजी ट्रॉफी किसने जीती थी? याद करने की कोशिश करिएगा। इस बार रणजी ट्रॉफी जो है वो एमपी यानी मध्य प्रदेश ने जीती थी, मुंबई को हराकर। पहली बार मध्य प्रदेश ने रणजी ट्रॉफी जीती है। रणजी ट्रॉफी जो है टेस्ट के फॉर्मेट में खेली जाती है। सर्वाधिक बार रणजी ट्रॉफी मुंबई ने जीती है। इकतालीस बार रणजी ट्रॉफी मुंबई ने जीती है। इसके बाद आईसीसी अंडर 19 वर्ल्ड कप इस बार इंडिया ने जीता था इंग्लैंड को हराकर। इंडिया ने इंग्लैंड को हराकर ये आईसीसी अंडर 19 वर्ल्ड कप जीता था। इसका फाइनल आपका कहाँ पर आयोजित हुआ था? एंटीगुआ में इसका फाइनल का आयोजन किया गया था। भारत ने जीता था इंग्लैंड को हराकर। विजय हजारे ट्रॉफी, जिसे वनडे रणजी ट्रॉफी भी कहा जाता है, इस बार विजय हजारे ट्रॉफी जो है वो हिमाचल प्रदेश ने तमिलनाडु को हराकर जीती है। हिमाचल प्रदेश ने तमिलनाडु को हराकर जीती थी। सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी इस बार किसने जीती है? सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी इस बार तमिलनाडु ने कर्नाटक को हराकर जीती है। आखिरी वाली 2021 वाली कर्नाटका को हराकर जीती है। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की बात करें तो इस बार T twenty world cup Australia ने जीता था। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप इस बार किसने जीता था? ऑस्ट्रेलिया ने जीता था न्यूजीलैंड को हराकर। ICC women world cup one day world cup की बात करें तो इस बार ये ऑस्ट्रेलिया ने जीता है। ऑस्ट्रेलिया की महिला टीम ने जीता था और ये ऑस्ट्रेलिया की महिला टीम का सातवां टाइटल था। कौन सा टाइटल था? ये ऑस्ट्रेलिया की महिला टीम का सातवां टाइटल था। Highest run in women ODI Mithali Raj. Mithali Raj ने अभी तक सबसे ज़्यादा रन बनाए हैं और हाईएस्ट विकेट जो अभी लिए गए हैं ये झूलन गोस्वामी ने दे रखे हैं।
विनोद, वीनू मांकड़ को अभी हाल ही में आईसीसी हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया था। आईसी हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया। जय शाह जो है एशियन क्रिकेट काउंसिल के एक बार फिर से अध्यक्ष बने हैं। अंशुला राव जो है ये पहली वीमेन बनी है, पहली महिला है, वीमेन क्रिकेटर है जो डोपिंग के कारण प्रतिबंधित हुई, डोपिंग के कारण प्रतिबंधित हुई, ठीक है, इसको याद रखिएगा। संतोष ट्रॉफी बेटा फुटबॉल से संबंधित है ना, संतोष ट्रॉफी जो है वो फुटबॉल से संबंधित है। सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी क्रिकेट से संबंधित है। यहाँ पे मैंने क्रिकेट ट्रॉफी की बात की है, कंफ्यूज नहीं होना। आगे, किस केंद्रीय मंत्री ने 8 सितंबर 2022 को बेंगलुरु में मंथन नाम के तीन दिवसीय सम्मेलन का उद्घाटन किया है? तो नितिन गडकरी। ये मंथन सम्मेलन जो है ये आपके रोड इंफ्रास्ट्रक्चर को लेकर के है कि किस तरीके से रोड बनाई जाए, कि एक्सीडेंट वगैरह कम हो, किस तरह से उनको अर्थव्यवस्था में पार्टिसिपेट कराया जाए, तो ये सारी चीजों को लेकर के इस सम्मेलन का आयोजन किया गया। इसकी थीम रही है ideas to action towards a smart sustainable road infra mobility and logistic ecosystem. 8 September 2022 को भारत जापान दो प्लस दो मंत्री स्तरीय संवाद किस शहर में आयोजित किया गया है? तो भारत जापान का जो ये संवाद है ये टोक्यो में आयोजित किया गया। जापानी पक्ष का प्रतिनिधित्व यासुकाजू हमदा और योशिमासा हयाशी द्वारा किया गया है। यह संवाद सभी क्षेत्रों में द्विपक्षीय सहयोग की समीक्षा करेगा। वह 2022 में दो देशों के दोनों देशों के बीच में 70 साल के संबंधों का प्रतीक भी मनाया जा रहा है। जापान के प्रधानमंत्री वर्तमान समय में फूमियो किशिदा हैं। जापान के पुराने प्रधानमंत्री यानी पूर्व प्रधानमंत्री शिंजो अबे की हाल ही में अभी गोली मारकर हत्या कर दी गई थी, फिर बाद में उन्हें जापान के सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित किया गया था। अब बारी है आज के वन लाइनर की। आज के वन लाइनर में किस दिन को अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस के तौर पर मनाया जाता है? 8 सितंबर को। सितंबर 2022 में Netflix documentary our great national park में अपनी आवाज देने के लिए एमी पुरस्कार किसने जीता है? बराक ओबामा ने। सितंबर 2022 में प्रधानमंत्री मोदी ने किस देश के प्रधानमंत्री के साथ Maitri super thermal power project unit one का संयुक्त रूप से अनावरण किया है? बांग्लादेश। सितंबर 2022 में किस राज्य की पुन्नमदा झील में अड़सठवीं नेहरू ट्रॉफी बोट रेस का आयोजन किया गया? केरला। किस राज्य सरकार ने 5 सितंबर 2022 को पुदुमाई पेन योजना शुरू की है? तमिलनाडु। और भारतीय मूल के बैरिस्टर यूनाइटेड किंगडम की नई गृह सचिव कौन बनी है? सुएला ब्रेवरमैन। किस राज्य सरकार 100 दिनों का रोजगार प्रदान करने के लिए एक महत्वाकांक्षी योजना शुरू करने की घोषणा की है? राजस्थान। हाल ही में लोकनायक फाउंडेशन साहित्य पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? तनिकेला भरनी। केंद्र की प्रमुख योजना पोषण अभियान को लागू करने में बड़े राज्यों में कौन से राज्य शीर्ष पर रहे हैं? महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश और गुजरात। कौन सा राज्य 9.12 मिलियन मामलों के साथ ई अभियोजन पोर्टल के माध्यम से मामलों को निपटान और प्रविष्टि की संख्या में शीर्ष पर रहा है? उत्तर प्रदेश। और कौन से शहर ने learning cities UNESCO global network में शामिल हो गए हैं? वारंगल, त्रिशूर और नीलांबुर।
SETEMBER 2022 में किस कंपनी ने भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड के टाइटल स्पॉन्सर के रूप में पेटीएम की जगह ली है? मास्टर कार्ड। और किस केंद्रीय मंत्री ने 8 SETEMBER 2022 को बेंगलुरु मंथन नाम के एक तीन दिवसीय सम्मेलन का आयोजन किया? नितिन गडकरी। और भारत और जापान के बीच में टू प्लस टू मंत्री स्तरीय वार्ता वार्ता कहाँ पर हो रही है? टोक्यो में इसका आयोजन किया जा रहा है। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। Thank you so much, bye bye, take care, ध्यान रखिएगा अपना, है ना। उम्मीद करते हैं कि आपको पसंद आया हो। हाँ, जयशंकर और राजनाथ सिंह इंडिया से। हाँ हाँ, कल विराट कोहली ने फर्स्ट हंड्रेड ट्वेंटी मारा, बहुत बढ़िया। देखिए पिपुन, आप सही कह रहे हैं, आई प्रॉब्लम है तो मैं रोक देता हूँ, लेकिन आप यकीन मानिए अगर मैं क्लास ले रहा हूँ तो मैं ठीक हूँ, अगर मैं क्लास नहीं ले रहा हूँ तो मैं ठीक नहीं हूँ। आप बस इतना ध्यान रखो कि अगर मैं ठीक नहीं हूँ तो ही क्लास नहीं हो रही है ना, इतना विश्वास आप रखो। अगर मैं ठीक हूँ, जरा भी ठीक हूँ तो मैं क्लास लूँगा। आप आँखों का देख सकते हो, मतलब इसमें कोई बहुत बड़ा वो नहीं है, आप देख सक-, देख पा रहे होगे कि एक आँख में थोड़ा सा है इफेक्ट, और वो अगर मैं इस पर ध्यान नहीं दूँगा तो ये और हो जाता है, और होने का मतलब ये बंद हो जाएगी, पूरी बंद हो जाएगी तो इसको खोलने में महीनों लगेंगे। तो मैं चाहता नहीं हूँ कि महीनों लगे इसको खोलने में। और इसका सीधा संबंध ये है कि शरीर में कई सारी मांसपेशियाँ होती हैं, सब अपने अपने तरीके से काम करती हैं। कुछ मांसपेशियाँ जल्दी थक जा रही हैं, जल्दी थक जा रही हैं, तो जब मांसपेशी थक जाती है तो उसको बाकायदा आराम की जरूरत होती है। तो ये मेनली रीजन जो है इसका आराम की वजह, आराम ही है। और मेरे, मेरा आदत क्या है, मैं थोड़ा कम सोता हूँ और उस वजह से ये प्रॉब्लम आ जाती है। अब नींद ही नहीं आती तो क्या करेंगे सो के। चलिए फिलहाल आज के लिए इतना ही। Thank you so much for caring me and आपके प्यार और विश्वास के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। बने रहिए मेरे साथ, क्योंकि मैं चाहता हूँ ये चीज़ें बंद ना हो, ये चीज़ें चलती रहें। हाँ, अगर मुझे जरूरत होगी तो मैं जरूर छुट्टी लूंगा, और जब मैं ठीक हो जाऊंगा तो मैं आपको दम से पूरा पढ़ाऊँ। मैं भी चाहता हूँ भाई कि मैं भी, आ, और लोगों की तरीके चार चार हज़ार लोगों को पढ़ाऊँ, लेकिन मैं वो तब पढ़ा सकता हूँ, तब कर सकता हूँ जब मैं उतना अच्छे लेवल का कंटेंट बना पाऊँ। कंटेंट बनाने के लिए मुझे कंप्यूटर देखना पड़ेगा, कंप्यूटर देखने के लिए आँख जाएगी, तो थोड़ी देर आँख बचा लेते हैं, है ना। चार हज़ार तो लोग कभी भी पढ़ा सकते हैं। तो फिलहाल जितनी है कोशिश है कि जितनी चीज़ें मैं आपको प्रोवाइड कर पा रहा हूँ उतनी लगातार कर पाऊँ, ठीक है। चलिए बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा अपना।